हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं गुलदाउदी के प्लांट्स के बारे में। दोस्तों, सर्दी का मंथ चल रही है और इस मंथ में क्या होता है कि हमारा गुलदाउदी का प्लांट्स या गुलाब का प्लांट्स बहुत ही अधिक मात्रा में फ्लावर देने वाले होते हैं। और इस तरह से देखिए, हमारे जो गमले में देख रहे हो कि ये फ्लावर कितने अच्छे और बड़ी साइज़ में है। दोस्तों कभी कभी क्या होती है कि हमारे प्लांट्स फूल देना बंद कर देती है। सीज़न रहती है, लेकिन उस सीज़न में वो प्लांट्स बिल्कुल भी फूल नहीं दे पाती है। कारण क्या रह जाती है, वजह क्या रह जाती है, जिसके कारण से हमारा प्लांट्स इस तरह से होना चाहिए, जिस तरह से ये हमारा फ्लावर खिली हुई है, वो नहीं हो पाती है। तो मैं आपको दिखाती हूँ, वो भी प्लांट्स किस तरह से हमारा मुरझाई हुई प्लांट्स है और वो बिल्कुल भी प्लांट्स अच्छी तरह से फ्लावर नहीं खिल रही है, क्योंकि ये हमारा जो प्लांट्स देख रहे हो दोस्तों, ये बहुत ही सुरक्षित और सुंदर देखने से लग रही है और इसमें अधिकाधिक फूल भी खिल रहे हैं। हम आपको बताते हैं कि देखिए, यहाँ पर मैंने कटिंग द्वारा लगाई थी, यहाँ पर छोटे-छोटे लग, मैंने लगाई हूँ कट, लेकिन इसमें फ्लावर देखिए कि किस टाइप से आ रही है। और इसमें दोस्तों कीड़े अटैक हो रही है, क्योंकि दोस्तों सर्दी का मंथ होती है तो इस मंथ में ये फ्लावर जो है हमारा बहुत ही बेहतरीन काम करती है और इसमें बहुत ही अधिक मात्रा में फ्लावर भी खिलती है। लेकिन आप देख सकते हो कि इनकी फ्लावर किस तरह से आई हुई है, ये बिल्कुल अच्छी फूल नहीं खिली हुई है। ये जैसी की तैसी, जैसी कि हमारे पौधे में सिकुड़न आ गई है, उसी तरह से ये प्लांट्स खिल रही है। तो आपका प्लांट्स बहुत ही ख़राब कर देती है। जैसे कि हम आपको दिखाते हैं, मैंने यहाँ पर कट कर कर लगाई थी इस तरह से और ये प्लांट्स बिल्कुल भी अच्छी तरह से ग्रोथ नहीं कर रही है। इनमें जो कलियाँ बनी हुई थी वही फ्लावर खिलकर ये रह गई है। लेकिन और भी हम प्लांट्स आपको दिखाते हैं कि हमारा फूल किस तरह से दे रही है, इसी फ्लावर का फूल हमें किस तरह से खिल रही है। क्योंकि दोस्तों जब हम प्लांट्स लगाते हैं तो कहीं ना कहीं मिट्टी में हमारा मिट्टी में हमारा पीएच लेवल कम हो जाती है, इसकी वजह से हमारा प्लांट्स फूल नहीं दे पाती है। तो हमें मिट्टी को भी उर्वरता बनाने के लिए आपको किस चीज़ का इस्तेमाल हो करना होगा और कब, जैसे कि हम आपको दिखाते हैं कि इस तरह से हमारा जो प्लांट्स है वहाँ देखिए कि फूल किस तरह से अधिक मात्रा में आई हुई है। और ये भी मैंने कटिंग्स लगाई थी और यहाँ गुलदाउदी का प्लांट्स जो है फूल अधिकाधिक मात्रा में आई हुई है दोस्तों, सब एक साइज में। और ये जब फूल एक बार खिल जाती है दोस्तों प्लांट्स पर, तो ये कम से कम आपको महीने से दो महीने तक फ्लावर लगी हुई रहती है। और भी फ्लावर देखते हैं दोस्तों कि आज अगर खिली तो कल वो झड़कर गिर जाती है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है और ये फ्लावर बहुत ही सुंदर और अच्छी है, ना तो ये झड़ती है और ना ही ये जल्दी टूटकर गिरती है। लेकिन इनके देखिए, इसमें भी हम कटिंग कर कर लगाए थे और ये पौधे भी तैयार हो गई है। अब इस प्लांट्स में आपको पीएच लेवल, जैसे कि हम आपको पिछले गमले में दिखाई हूँ कि उनका पीएच लेवल कम हो गई है, तो उसकी में आपको क्या करना होगा, किस चीज़ों का इस्तेमाल करना होगा जिससे आपका प्लांट्स हेल्दी और स्वच्छ हो जाए। क्योंकि इस तरह से देखिए हमारा जो ये गुलदाउदी का प्लांट्स देख रहे हो दोस्तों, इसमें कितने अधिक मात्रा में फ्लावर आई हुई है। और अगर इससे अधिक फ्लावर पाने के लिए आपको करना क्या होगा, सो मैं चलिए आपको बताती हूँ। तो दोस्तों हम आपको बात करते हैं कि आप किस चीज़ का इसमें पीएच लेवल को पूरा करेगी। तो देखिए ये हमारा है पोटास। ये पोटास क्या करती है, हमारे पौधे को पीएच लेवल को ये पूर्ति करती है और इससे न्यूट्रिशन प्रदान करती है और पौधे अधिक घने और सुंदर दिखते हैं। क्योंकि ये पोटास आपको मार्केट में बहुत ही सस्ते में मिल जाएगी, लेकिन दोस्तों अगर इसको आप घर पे बनाते हो पोटेशियम तो बहुत ही बढ़िया काम करती है। जैसे कि मैंने आपको बताई हूँ कि प्याज के छिलके को इकट्ठा कर ले और इकट्ठा कर कर गर्म कर ले और गर्म करने के बाद आप उसको पाउडर फॉर्म में कर ले और पाउडर फॉर्म में करने के बाद आप उस पाउडर फॉर्म को यूज कर ले और यूज करने के साथ साथ आप उसको स्टोर भी कर सकते हो। तो देखिए हम इसको आपको डालकर बताती हूँ। दोस्तों ये देखिए, ये हमारा हल्दी पाउडर जिसे हम लिक्विड बनाकर रखी हूँ। तो आपको लेना कितना है एक प्लांट्स के लिए मैं बता देती हूँ। कम से कम आपको 200 सौ एम एल तक लेनी है और उसमें आपको हाफ टी स्पून इस तरह से पोटास को मिला देना है। अब देखिए यहाँ पर ये क्या होती है, ये मार्केट मार्केट का अच्छी नहीं होती है तो ये जल्दी घुलती भी नहीं है, तो इसको आप इस तरह से मिला लें ताकि ये हमारी अच्छी तरह से मिलकर ये रेडी हो जाए। दोस्तों अब हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर ही इस प्लांट्स को आपको करना क्या है। तो आपको सबसे पहले इनकी मिट्टी को गुड़ाई करना है, क्योंकि जब हमारा मिट्टी बैठी हुई रहती है तो इसमें हम जब गुड़ाई करते हैं तो इसमें हवा लगती है, इसके अंदर की जो गैस बनी हुई रहती है वो बाहर निकलती है और बाहर का इसमें अंदर प्रवेश करती है। उसी तरह से हम यहाँ पर इस मिट्टी को गुड़ाई कर दी है और गुड़ाई करने के बाद आप इस पर इस लिक्विड को डाल सकते हो। दोस्तों देखिए यहाँ पर हम डालकर आपको दिखाए हैं और आप भी इसको बनाकर डालो, क्योंकि इस तरह से देखिए हम प्लांट्स पर कितने अच्छी तरह से यहाँ मैंने डालकर दिखाई हूँ। इस तरह से बहुत ही सुंदर और घने रूप से आपका फ्लावर देना स्टार्ट कर देगी, क्योंकि इसमें देखिए छोटे-छोटे हमारा बड्स भी आई है, जैसे कि कलियाँ बनती है उस तरह से आई है, है लेकिन ये कुछ दिनों में आपका इसी साइज में फूल देने लगेगी।
दोस्तों, हमारा प्लांट्स का फूल छोटे साइज़ में क्यों होती है, बड़े साइज़ में क्यों नहीं खिलती है? तो हमें कुछ न कुछ ऐसा कमी रह जाती है जिसकी वजह से हमारा प्लांट्स छोटा फूल देना स्टार्ट हो कर देती है। जैसे कि इस तरह से हम दिखा रहे हैं आपको कि हमारा छोटा प्लांट्स और छोटे इस तरह से फ्लावर देना स्टार्ट कर दी है। उसी तरह से इसको रोकने के लिए आपको कुछ कुछ ट्रिक अपनाना होगा जिससे हमारा इस तरह से प्लांट्स फूल देना स्टार्ट कर देगी। तो दोस्तों, आपको इस तरह का जानकारी वीडियो कैसा लगा? यदि अच्छा लगा तो आप मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों, बाय बाय।